दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं अपनी facebook पर ये फॉलो का ऑप्शन लाना तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप कैसे अपनी facebook पर ये फॉलो का ऑप्शन ला सकते हैं। तो दोस्तों मैं हूं राकेश, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारी FeatureTech यूट्यूब चैनल में। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। सो फ्रेंड्स आइए वीडियो शुरू करते हैं। सो हेलो फ्रेंड्स, जैसे आप देख सकते हैं ये मेरे फ़ोन की स्क्रीन है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं अपनी facebook को ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास facebook का फ्रंट पेज ओपन हो जाता है। अब फ्रेंड्स क्या करना है, आपने थ्री डॉट पर जाना है। ऊपर देख सकते हैं यहाँ पर थ्री डॉट दिए गए हैं दोस्तों, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके पास नया पेज ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास एक सेटिंग का ऑप्शन दिया गया है। फ्रेंड्स आपने सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके पास यहाँ पर नया पेज ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे टॉप पर यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन है, सिंपल आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपकी facebook की सारी सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाती है। अब फ्रेंड्स नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं आपके पास एक ऑप्शन दिया गया है दोस्तों पब्लिक पोस्ट का, तो सिंपल आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपके पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सबसे टॉप पर लिखा है दोस्तों who can follow मी, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप किसको फॉलो कराना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको सबसे टॉप पर यहाँ पर दे सकते हैं दो ऑप्शन दिए गए हैं पब्लिक एंड फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप पब्लिक पर क्लिक करके रखना है। नीचे वाला ऑप्शन दोस्तों आप यहाँ पर आप दे सकते हैं who can see your follow on your timeline, तो यहाँ पर भी आपने पब्लिक पर क्लिक करके रखना है। जो और फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे दे सकते हैं आप पब्लिक पोस्ट कमेंट्स, तो यहाँ पर भी आपने पब्लिक पर क्लिक करके रखना है। तो यहाँ पर नीचे एक आपके पास एक और ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड्स, यहाँ पर पब्लिक पोस्ट नोटिफिकेशन, तो यहाँ पर भी आपने एवरीवन पर क्लिक करके रखना है दोस्तों। और नीचे यहाँ पर आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर एक आपके पास एक और सेटिंग है दोस्तों पब्लिक प्रोफाइल इन्फो, तो यहाँ पर भी आपने पब्लिक को सिलेक्ट करके रखना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स जैसे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ टॉप पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन दिया है, सिंपल आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपके पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अपने यहाँ पर एक ऑप्शन है दे सकते हैं, नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप दे सकते हैं who people can find and contact you, तो यहाँ पर आपने who can send you friend request, तो यहाँ पर आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपने फ्रेंड्स फॉर फ्रेंड्स पर क्लिक कर लेना है। इस सेटिंग को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। इस उसके बाद दोस्तों बैक आ जाना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आपके पास एक और ऑप्शन है दोस्तों, who can see your friends list, तो यहाँ पर भी आपने क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पब्लिक के ऊपर आपने क्लिक करना है, पब्लिक को सिलेक्ट करना है दोस्तों। उसके बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपने बैक आ जाना है, बिल्कुल बैक आ जाना है दोस्तों। और यहाँ पर आप क्या करना है, आपने फिर से थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप आपने अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे दोस्तों, फिर आपने यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन है दोस्तों, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर वो ऑप्शन आया है या नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर व्यू एज का एक ऑप्शन है, सिंपल आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपकी प्रोफाइल होगी, अगर कोई पर्सन आपकी प्रोफाइल को देखेगा तो वहाँ पर फॉलो का ये ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड रिक्वेस्ट का ऑप्शन नहीं आएगा, ओनली फॉलो का ऑप्शन आएगा, वो आपको सिर्फ फॉलो कर सकता है। तो आप भी दोस्तों अपनी facebook में इस सेटिंग को कर सकते हैं और फॉलो का ऑप्शन अपनी facebook पर आसानी के साथ ला सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों, और FeatureTech यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना फ्रेंड्स। वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आप सभी का धन्यवाद।